हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी वृश्चिक राशि है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा बहुत ध्यान से, क्योंकि ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि लॉटरी लगने वाली है और साथ में क्या होने वाला है, आपसे जो लोग जलते हैं उनकी अब बुरी स्थिति चालू हो गई, उनका बुरा समय अब चालू हो चुका है। उनके ही कहा जाए तो अब बाट लगने वाली है। वो कैसे लगेगी और आपको लॉटरी कैसे मिल सकती है, ये हम समझेंगे। पहले हम समझेंगे कि ये जो आपसे जलते हैं, शत्रु हैं, उनकी स्थितियों में कैसे अब बदलाव होगा, उनका समय अब कैसे खराब चालू होने वाला है और उससे क्या लाभ होगा, फिर हम लॉटरी के बारे में समझेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए पूरा वीडियो देखिएगा ध्यान से। चलिए तो शुरू करते हैं। तो देखा जाए तो जो लोग चाहे आपके, जैसे आप जॉब करते हो तो आपके आसपास जो लोग काम करते हैं या और अन्य लोग आपसे यदि जलते ईर्ष्या रखते हैं कि आप इतना आगे बढ़ रहे हैं, आपकी सैलरी में बढ़ोतरी हो रही है, आपका लेवल चेंज हो रहा है, या आपके <clears throat> पड़ोसी हों, आपके मित्र हों, या घर के हों या बाहर के हों, या कोई भी हो, चाहे आप व्यापार करते, व्यापार में तो अक्सर लोग शत्रु बनते हैं, बाहर से तो बहुत मीठा मीठा बोलते हैं, परंतु अंदर ही अंदर जलते हैं कि भाई आपका व्यापार क्यों बढ़ रहा है, आप इतना उन्नति प्रगति क्यों कर रहे हैं, आप इतना आगे बढ़ गए और वो वहीं के वहीं रह गए। लोग जलते हैं क्योंकि लोगों को ये चीज़ हजम नहीं होती कि आप आगे बढ़ें। लोगों को अपने दुख से तकलीफ ज़्यादा नहीं है, आप आगे बढ़ रहे हैं, आप सुखी हैं, उससे ज़्यादा तकलीफ है लोगों को। तो उन लोगों का बुरा समय चालू होने वाला है। वो कैसे? वो ऐसे कि आपने सुना ही होगा, बहुत सारी वीडियो आपने देखी होंगे शायद, कि शनिदेव अपना नक्षत्र परिवर्तन करने जा रहे हैं। आपने देखा ही होगा वीडियो, परंतु इसको समझना क्यों जरूरी है आपको समझ में आएगा जब पूरी वीडियो देखेंगे। तो शनिदेव अब राहु के नक्षत्र में गोचर करने वाले हैं। ये गोचर करने वाले हैं कब से? 28 नवंबर से ही गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं। परंतु अब मैंने क्यों लिखा कि 2 दिसंबर 2023 से लेके 6 अप्रैल 2024 तक ये समय होगा, क्योंकि देखिए जब शनिदेव चाहे वो राशि परिवर्तन करें और चाहे वो नक्षत्र परिवर्तन करें, कोई भी स्थितियों में उनके चेंज होता है तो रिजल्ट मिलने में थोड़ा सा समय लगता है, क्योंकि आप जानते हैं ना कि शनिदेव धीरे धीरे रिजल्ट देते हैं। इसीलिए मैंने दो तारीख का दो दिसंबर का कर दिया कि कुछ समय बीतने के बाद धीरे धीरे रिजल्ट आपको देंगे तो आपको दिखेगा भी धीरे धीरे। तो यहाँ पर 2 दिसंबर से स्थितियों में थोड़ा आपको प्रभाव दिखेगा धीरे धीरे, क्योंकि ये समय लंबा है तो आपको दिखने लगेगा आगे चल के। और ये जब राहु के नक्षत्र में गोचर करते हैं, राहु क्या है? भ्रम है। राहु क्या है? सबसे पापक ग्रह है। शनि कौन है? सत्य के, न्याय के देवता कहे जाते हैं, कर्म के देवता हैं। तो जब ये राहु के नक्षत्र में गोचर करते हैं तो शनिदेव के दरबार में राहु कोतवाल बनते हैं और केतु जो राहु का ही अंश है वो सलाहकार बन जाता है। और जो लोग बुरे कर्म करते हैं, कोई भी हो बुरा कर्म करने वाला, उसकी देखे जाए तो स्थितियों को जितने भी उसने कर्म किए हैं, किसी का बुरा सोचा है, किया है, योजनाएं बनाई हैं, तो सब शनिदेव को बताते हैं और शनिदेव दंडित करते हैं। शनिदेव के पास क्या है? दंड। इसीलिए लोग शनिदेव से बहुत डरते हैं। क्यों? क्योंकि आपने यदि गलती की है, बुरे कर्म किए हैं, किसी को सताया है, तो अब आपका समय बदलाव होने वाला है। और आपने यदि अच्छे कर्म किए हैं तो आपको अच्छा मिलेगा। तो आपके जो शत्रु हैं उनका बुरा समय चालू होने वाला है। इसीलिए अब हम समझते हैं लॉटरी के बारे में, जो जिसके लिए आप संभव है कि इंतजार कर रहे हो कि लॉटरी कैसे गुरुजी लगने वाली है, बताइए। तो सबसे पहले यही बता देते तो अच्छा होता, अभी बताता हूँ, थोड़ा धैर्य रखिए। तो प्रिय दर्शकों, यहाँ समझने वाली बात यह है, लॉटरी मतलब अचानक लाभ। आपको अचानक लाभ मिलने वाला है। क्या मिलेगा, कैसे मिलेगा, समझते हैं। अब जब राहु के नक्षत्र में शनिदेव गोचर कर रहे हैं तो राहु का काम क्या है? अचानक वृद्धि कर देना। अब अचानक देखिए बात की जाए तो राहु आपके सीधे लाभ आय भाव से संबंध बना रहे हैं, तो ये आपके आय में वृद्धि करने वाले हैं। तो वृद्धि अब करने का उन, इनका दो तरीका है, क्योंकि ये पापक ग्रह है और क्रूर ग्रह कहलाते हैं जैसे, तो ये क्या करते करेंगे कि कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं आपको रोगों में, बेफजूल के खर्चों में भी ये वृद्धि करवा देते हैं। तो वो कहीं बेवजह की खर्च करवाएं, बीमारी कुछ दे दे हमको, या कोई ऐसा स्थिति बना दें जहां बेवजह के खर्च हों, उससे पहले हमको इन्वेस्ट करना होगा कहीं सही जगह में, तो फिर राहु उसको बढ़ाने वाले हैं। मतलब उनका काम है बढ़ाना। तो यदि आपने इन्वेस्ट कर दिया तो उसको कितने गुना आपको बढ़ा के दे दें, कुछ कह नहीं सकते। आपने, मैं एग्जांपल दूं कि जैसे आपने एक लाख रुपए का इन्वेस्ट किया तो उसमें चलो दो लाख मिल जाने वाला आपको, ठीक है, परंतु राहु चाहे तो उसको पांच लाख दस लाख कितना कर दे, कुछ उससे भी ज्यादा कर दे, कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि राहु वृद्धि कर देता है। क्योंकि आपने देखा होगा कि अक्सर लोग, जो लोग अचानक जैसे अभी जीरो में हैं और सीधे लखपति करोड़पति बन गए, उनके जीवन में इन तीन ग्रहों का, किसका, शनि का, राहु का और केतु का, खासकर राहु का हाथ बहुत ज्यादा होता है। तभी लोग, परंतु यह भी बात है कि राहु करोड़पति को भी भिखारी बना दे, समय नहीं लगता। इसलिए राहु को समझना बहुत मुश्किल होता है।
तो आप इन्वेस्ट करें सही जगह में, परंतु जैसे मैंने कहा कि राहु को समझना बड़ा मुश्किल है, इसलिए आप <laughs> ये गोचर में, क्षमा करिएगा, ये गोचर में स्थिति तो ठीक है, आपके लिए लाभदायक बन रही, परंतु क्या है जन्म कुंडली, क्योंकि जन्म कुंडली का और गोचर का 50-50% प्रभाव होता है। तो 50% प्रभाव तो बन रहा है यहाँ पर कि आपको लाभ मिलेगा, परंतु आपकी जन्म कुंडली में कैसी स्थिति है राहु की, शनि की और केतु की, साथ में आपके धनेश, आयेश और भाग्येश और लग्नेश, इनकी क्या स्थिति है, इन भावों की क्या स्थिति है, राहु से शनि से इनका क्या संबंध है, जैसे अब लग्नेश का कैसा संबंध है, कहाँ आपकी जन्म कुंडली में बैठे हैं, किस राशि में बैठे हैं, इनकी स्थितियां कैसी हैं। यदि ये आपके लिए लाभदायक हैं, आपकी जन्म कुंडली में भी अच्छी स्थिति में हैं, तो ये तो पक्की बात है कि आपको लाभ मिलेगा, परंतु ये कहीं न कहीं अच्छी स्थिति में नहीं है तो फिर नुकसान भी हो सकता है। इसलिए बहुत सोच समझ के, और एक बात और भी मैं कह दूं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट करना एक बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ा निर्णय होता है, तो खाली मेरे कहने से या अन्य किसी के कहने से आपको इन्वेस्ट नहीं करना है। आपको ग्रह स्थितियां चलिए ठीक है, आपने देख लिया कि बढ़िया गोचर में बन रही हैं, फिर भी आपको रिसर्च करना होगा, जानना होगा, समझना होगा। जब पूरी तरह से आप समझ ले कि हाँ ठीक है, तो फिर इन्वेस्ट करिए। तो जब आप इन्वेस्ट करेंगे तो फिर उसे राहु वृद्धि की ओर ले जाएगा, आपको लाभ दिलाएगा। परंतु यदि आपने गलत इन्वेस्ट किया तो राहु उसको जीरो भी कर सकता है। इसलिए जन्म कुंडली को आपको समझना बहुत जरूरी है कि आपकी जन्म कुंडली में क्या स्थिति है इनकी वर्तमान में, और गोचर के हिसाब से भी क्या इसमें बैठ रहा कि नहीं बैठ रहा, ये समझना। तो दिए हुए नंबर पे आपको व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं, ये जो नंबर आप देख पा रहे होंगे इसमें मैसेज कर सकते हैं और समझ सकते हैं क्या स्थिति है आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की। और उपाय मैं एक बता दूं कि भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की आराधना करना है, जिससे भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की कृपा हो। और भगवान नारायण माता लक्ष्मी के मंत्रों का जप करिए, पाठ करिए और जितनी आराधना हो सके तो करिए। लक्ष्मी जी का अर्चन और विष्णु जी का भी अर्चन कर सकते हैं, लक्ष्मी जी का लक्ष्मी कमल से, विष्णु जी का तुलसी से, जितनी सेवा हो सके करिए। और मन ही मन जय माँ लक्ष्मी, जय माँ लक्ष्मी आप बोलते रहिए, उसमें कुछ पैसा तो लगना नहीं है, स्मरण होता रहेगा, माता कृपा कब हो जाए कुछ कह नहीं सकते। और कमेंट में भी जय माँ लक्ष्मी आपको लिखना है, जिससे खाली लिखना नहीं है। मैं लिखने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, जब आप लिख रहे हैं उस समय 10-50 बार बोल जाइए। आप लिखेंगे तो आपके मन में तो आएगा ना ही जय माँ लक्ष्मी, तो आपकी लाभ हो जाए, स्मरण करने से माता कृपा प्राप्त हो जाए।
तो इन बातों का ध्यान रखें और लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। क्योंकि लोग यदि छोटी गलती कर गए तो उनका इन्वेस्टमेंट कहीं उनको नुकसान बहुत दे सकता है, तो यदि सही जगह इन्वेस्ट कर गए तो बहुत लाभ भी दे सकता है। तो इसलिए ज़रूर शेयर करें, लोगों तक ये पहुंचाएं। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।